Good morning, dear students. Myself P.L. Nareda, Assistant Professor, and today I am going to teach you a poem, Fernhill, composed by Dylan Thomas. Fern Hill वनस्पति को बोलते हैं। ये कविता englishliterature के स्टूडेंट्स के लिए बहुत उपयोगी है, सो प्लीज़ पूरी कविता को ध्यान से पढ़िए। फर्न हिल, फर्न क्या होता है? फर्न का मतलब होता है एक तरह की घास जिसको काय बोलते हैं। Dylan Thomas 1914 एंड 1953। सबसे पहले हम यहाँ पे Dylan Thomas के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं। ये वेल्स से मतलब आप समझिए जैसे इंडियन है, अमेरिकन है, ऐसे वेल्स पोइट है। He was born on 22nd October 1914 at Swansea. यहाँ पे जो जगह है इन साउथ वेल्स, वहाँ पर वो Dylan Thomas पैदा हुआ था। वैनसी नामक जगह है, वहाँ पे वो पैदा हुआ था। The name Dylan Thomas is important because it has some meaning. यहाँ पे Dylan Thomas जो शब्द है उसका भी एक विशिष्ट अर्थ है, क्योंकि इसका कुछ मीनिंग है और वो मीनिंग आपको मैं समझाता हूँ। The poet's full name is Dylan Marlais Thomas. कवि का फुल नेम जो है वो डायलन मार्लेस थॉमस है। This name was given the son of goddess by magical king Math. ये जो नाम है मार्लेस, ये गॉडेस ग्रीक मैथोलॉजी में जो गॉडेस है उसके पुत्र को दिया गया था और जिस, जिसको मैथ कहते थे। The word Marlais means the voice of god of sea या सी गॉड। मार्लेस का मतलब होता है समुद्र के देवता की आवाज। Dylan Thomas has written many poems about sea. अब यहाँ पे चूंकि Dylan Thomas ने समुद्र पे बहुत सारी कविताएं लिखी है, इसीलिए यह शब्द Dylan Thomas के लिए अप्लाई किया जाता है, इसको लागू किया जाता है।
था बचपन में तो वह अपने आंट और अंकल के साथ वेनसी में रहता था। वेनसी जगह का नाम है। Fern Hill is a nature poem written by him. और फर्न हिल उसी का रिजल्ट है जो कि एक नेचर पोएम है। वो वेनसी नामक जगह पे रहता था और वहाँ पे उसने जो नेचर में देखा उन सबको उसने अपनी कविता में सजोया है। Fernhill by Dylan Thomas is an autobiographical poem. ये एक ऑटोबायोग्राफिकल कविता है, आत्मकथात्मक कविता है। कवि अपने बचपन के अनुभवों को हमें शेयर करता है। Thomas uses the memories of childhood days. Thomas, Dylan Thomas जो है उसके बचपन के दिनों को याद करता है। He explores the theme of a journey from innocence to experience. वो हमें पूरी कविता में बताएगा कि किस तरह से उसकी जो जर्नी स्टार्ट हुई। इनोसेंस मतलब मासूमियत से, जब बच्चा मासूम होता है, कोमल होता है, तब से लेकर के अनुभव तक, एक्सपीरियंस तक, एक मैच्योर व्यक्ति बना तब तक। The theme is based on William Blake's division of the world of experience. कविता का जो थीम है, विलियम ब्लेक की जो कविता है division of the world of experience, उस पर आधारित है। The poem can be divided into two parts. कविता को हम दो भागों में बांट सकते हैं। The first three stanza are related to the poet's experience as a child. प्रथम तीन जो स्टेंजा है वो कवि के बचपन के अनुभवों के बारे में बताते हैं। When he used to spend his summer holidays at his, हमारे यहाँ भी होता है, गर्मी की छुट्टियाँ जैसे ही लगते हैं तो बच्चे अपनी नानी के, बुआ के, मौसी के छुट्टियाँ व्यतीत करने के लिए चले जाते हैं। ठीक वैसे ही Dylan Thomas ने जो गर्मी की छुट्टियाँ अपने अंकल और आंट के यहाँ बिताई, उन्हीं का वर्णन इसमें है। The last three stanza are about an awakening in the child which signifies the loss of the world of innocence. और अंतिम जो तीन स्टेंजा है उनमें कवि ने उन इनोसेंस को खोने का वर्णन किया है। इनोसेंस मासूमियत भरे जो दिन थे, उसके जो बचपन के जो दिन थे, उनको खो करके अनुभव जो जीवन का लिया है उसका इस कविता में वर्णन किया गया है। तो आइए हम कविता की शुरुआत करते हैं।
Now as I was young and easy under the apple boughs, the poet says that I was young and easy under the apple boughs. कवि कहता है कि मैं now as जैसा कि अब मैं यंग था, इजी था। इजी से मतलब है चिंता मुक्त। बचपन के बारे में कवि कह रहा है कि मैं चिंता मुक्त था, जैसे बच्चों को कोई टेंशन नहीं रहती है, न पढ़ने की न कुछ बढ़ने की, सिर्फ उनको खेलना कूदना पसंद होता है। उसी तरह से कवि कह रहा है I was young, क्योंकि मैं यंग था। यहाँ यंग से मतलब बचपन से है, एंड इजी और चिंता मुक्त था। Under the apple boughs, boughs का मतलब होता है टहनियाँ, एप्पल की टहनियों के नीचे खेला करता था। The lilting house, lilting का मतलब होता है म्यूजिक से भरा हुआ घर था। अबाउट द लिल्टिंग हाउस, संगीत से भरा हुआ घर। अब यहाँ पे संगीत से मतलब क्या है? कवि जो लिल्टिंग बता रहा है, संगीत जो बता रहा है, वहाँ कोई डीजे थोड़ी बज रहा था। संगीत से मतलब है, क्योंकि कभी यहाँ पे हमें ऊपर की लाइन में बताया है एप्पल बक्स, एप्पल की टहनियों के बीच में। एप्पल की टहनियों से मतलब है जहाँ एप्पल के जो बगीचे थे उनके बीच में। यहाँ पर लिल्टिंग से मतलब है संगीत से भरा हुआ। तो एप्पल की टहनियों के बीच में कैसा संगीत होगा, जैसे चिड़ियाएं बोल रही है, पक्षियों की आवाज आ रही है, बीच बीच में बच्चे चिल्ला रहे हैं, इन चीजों को कवि ने संगीत कहा है। Happy as the grass was green, और मैं वैसा ही खुश था। एज यहाँ पे कंपेयर किया है, सिमिली का प्रयोग कवि ने किया है, उपमा अलंकार के माध्यम से कवि ने समझाया है कि मैं वैसा ही खुश था जैसे घास हरी भरी होती है। हरी घास जो है खुशहाली का प्रतीक है और यहाँ कवि ने उसको सिंबॉलिक रूप में लिया है। Happy as the grass was green, मैं वैसा ही खुश था जैसे घास हरी होती है। कवि कह रहा है कि मैं बहुत खुश था।
The night, the night above the dingle starry, starry, starry से मतलब है स्टार और नाइट रात्रि, रात्रि स्टार से भरी हुई थी।
अबाव ऊपर, कहाँ पे ऊपर? डिंजल घाटी, घाटी पहाड़ी चोटी के ऊपर जो नाइट थी वो तारों से भरी हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे पहाड़ी के ऊपर तारे बिछे हुए हैं। द नाइट रात्रि, अबाव द डिंजल स्टेरी, उस घाटी के ऊपर स्टेरी तारों से भरी हुई थी। Time let me hail and climb, time let me hail and climb golden in the heyday of his eyes. His यहाँ पे समय के लिए है, आईज उसकी नज़रों में। टाइम let मी हैल, समय ने मेरे को मौका दिया। लेट मी हैल, स्वागत करने का। कवि ने इसके पहले हमें बताया कि जो रात्रि थी वो तारों से भरी हुई थी और तारे कहाँ पे नजर आ रहे थे? पहाड़ी पे। टाइम लेट मी हेल, समय ने मेरे को मौका दिया स्वागत करने का। हेल का मतलब होता है वेलकम, एंड क्लाइम चढ़ने का। Golden in the heydays of his eyes, उस पहाड़ी पे चढ़ने का और स्वागत करने का मुझे मौका दिया। अर्थात मैं पहाड़ी पे चढ़ा करता था, ऐसा लगता था जैसे मैं रात्रि का स्वागत कर रहा हूँ। Golden in the heydays, heydays का मतलब होता है उत्कर्ष के दिन, चरमोत्कर्ष के दिन, हे डेज खुशी के दिन, ऑफ हिज आईज उसकी आंखों में, समय की आंखों में ये मेरे गोल्डन डेज थे, खुशी के दिन थे, अर्थात ये मेरा अच्छा समय था। And honoured among wagons I was prince of the apple towns. देखो कवि ने अपने बचपन की यादों को बचपन के ही शब्दों में सजोया है। And honoured among wagons, wagons का मतलब होता है लोरी, ट्रक जो होता है उसको वेगन्स बोलते हैं, जिसमें सामान भर के ले जाते हैं वो wagon, lorry. And honoured among wagons, मुझे लोरी के बीच में बहुत सम्मान मिलता था, मैं उनमें बैठ कर जाता था जब मैं वेगन्स के ऊपर बैठ के जाता था। I was prince of apple towns, तो मैं उन एप्पल टाउन्स का प्रिंस था जहाँ से एप्पल की लोरियाँ भर के जाती थी, तो मैं बड़ा खुश होता था। हम जानते हैं छोटे बच्चे जब गांव में ट्रैक्टर ट्रॉली में बैठ जाते हैं तो वो बड़े खुश होते हैं। ट्रॉली में बैठते हैं जब वो गेहूं से भरी हुई ट्रॉली आती है या धान से भरी हुई ट्रॉली आती है और उसमें बैठ के आते हैं तो वो ऐसे लगता है जैसे वो राजकुमार है, राजा महाराजा की तरह वो आते हैं। ऐसा ही फील यहाँ पे कवि हमें करा रहा है। एंड अमंग ऑनर्ड, मुझे सम्मान मिलता था, अमंग वेगन्स लोरी में। I was prince of the apple towns, मैं उन एप्पल टाउन्स में प्रिंस था, राजकुमार था। And once below a time I loudly had the trees and leaves.
आपने पढ़ा होगा वंस अपॉन ए टाइम, यहाँ पे लिखा हुआ है वंस बिलो अ टाइम, बात एक ही है, कंफ्यूजन ना हो। एक समय की बात है, आई लॉर्डली, मैं राजा की तरह, हेड द ट्रीज, उन पेड़ों का, एंड लीव्स, पत्तियों का, ट्रेल्स उनके लटका करता था। ट्रेल्स का मतलब होता है लटकना। विद डेजीज एंड बैरली, वहाँ पे जो डेजीज के और बेरली के जो पौधे थे वहाँ पे मैं लटका करता था। वो भी छोटी होती है, तो इन दो पौधों से कभी लटक नहीं सकता। लेकिन यहाँ पे जो कवि कह रहा है कि जो एप्पल के जो बड़े बड़े पेड़ थे जिनके नीचे डेजीज के फूल उगे हुए थे, बेरलीज बालियाँ गेहूँ की उगी हुई थी, वहाँ पे मैं लटका करता था। And once below a time, एक समय की बात है, आई लॉर्डली, मैं राजा की तरह, had the trees and leaves, उन पेड़ों से उन पत्तियों से ट्रेल्स लटका करता था, विद डेजीज एंड बेरली, जहाँ पे डेजी और बेरली के पौधे थे। कहाँ पर? Down the rivers of the windfall light, जिनको वाइंडफॉल के द्वारा गिरा दिया गया था, जिनको तेज हवाओं के द्वारा गिरा दिया गया था। डाउन द रिवर्स, नदी के नीचे की ओर, ऑफ द वाइंडफॉल लाइट, हवाओं के द्वारा, वाइंडफॉल के द्वारा उनको गिरा दिया गया था। And I was green and carefree, देखो कवि ने फिर से कहा है आई वॉज ग्रीन, मैं ग्रीन था, मैं खुश था। यहाँ ग्रीन से मतलब है happy, I was happy and carefree और चिंता मुक्त था। फेमस अगम अमंग द बार्न, बार्न का मतलब होता है बाड़ा, जहाँ पे पशुओं को रखा जाता है। मैं वहाँ पे बहुत फेमस था बाड़ों के बीच में, जैसे किसी बछड़े के साथ खेल रहा था, किसी गाय के बछड़े को दूसरी जगह बांध दिया, किसी के बछड़े को छोड़ दिया, इस तरह की एक्टिविटीज़ कभी करता था। तो मैं बहुत ग्रीन था और केयरफ्री था, खुश था, चिंता मुक्त था। फेमस अमंग द बार्न्स, बाड़ों में मैं बहुत फेमस था। About the happy yard and singing as the farm was home. Happy yard, देखिए यहाँ पे ट्रांसफर्ड एपिथेट अलंकार का प्रयोग कवि ने किया है। हैप्पी यार्ड, यार्ड का मतलब होता है आंगन, और हैप्पी उसको बताया हैप्पी आंगन।
में कहते हैं। हैप्पी यार्ड से मतलब है कि वो आंगन जो है बड़ा खुश था। आंगन खुश नहीं था, आंगन में रहने वाले जो है ना जीव जंतु जानवर इंसान वो खुश थे। एंड सिंगिंग, और गाते रहते थे, as the farm was home, जैसे वो फार्म ही घर हो। कौन गाते रहते थे? यहाँ मैंने आपको पहले भी बताया, जैसे पशु चिल्ला रहे हैं, बच्चे चिल्ला रहे हैं, चिड़ियाएं चहक रही है, तो ऐसा लगता था जैसे वो पशुओं का बाड़ा ही घर है। In the sun that is young once only, time let me play and be golden in the mercy of means his means. In the sun, उस सूर्य की धूप में हम खेला करते थे। दैट इज यंग वंस, जो सिर्फ एक बार ही यंग होता है। सूर्य के बारे में बताया है कि वह एक बार ही यंग होता है। सूर्य की तरह मैं भी यंग था, जैसे सूर्य चमकता है वैसे मैं भी चमकता था। टाइम लेट मी प्ले, समय ने मेरे को अनुमति दे रखी थी खेलने की। समय मेरे प्रति विशेष कृपा वाला था। बचपन का जो समय था मेरे लिए अच्छा समय था। Golden in the mercy of his means, his मतलब समय, उसके समय के मीन्स जो थे, साधन जो थे, उसमें मैं गोल्डन मर्सी के साथ चमका करता था। मतलब समय की मेरे ऊपर गोल्डन मर्सी थी, सुनहरी कृपा थी। गोल्डन मर्सी से मतलब है सुनहरी कृपा। समय की मेरे ऊपर बहुत कृपा। About the happy yard as if the farm was my home. The sun looked unusually young and time was especially bountiful to me. समय की मेरे ऊपर कृपा थी, that means time was bountiful to me. समय मेरे प्रति बड़ा कयालु, दयालु था। And green and golden I was, मैं बहुत ही ग्रीन था, गोल्डन था। यहाँ पे ये सिंबल है, ग्रीन मतलब हैप्पीनेस, गोल्डन सुनहरा चमक वाला, किसी तरह की टेंशन नहीं थी। हंट्समैन एंड हर्ड्समैन, मैं हंट्समैन भी था, हर्ड्समैन भी था। द काल्व्स, हंट्समैन मतलब शिकारी, छोटे मोटे शिकार भी कर लेता था, जैसे किसी चिड़िया के बच्चे मार दिए, वो जो जैसे छोटे बच्चे रहते हैं ना अपने यहाँ पे किसी ठिठरी के अंडे फोड़ देते हैं, इस तरह से कवि कह रहा है। हंट्समैन में हंट्समैन था, हर्ड्समैन और चरवाहा भी था, जैसे गाय के बछड़ों को इधर उधर चरा लाता था, उनको घुमा लाता था। तो कवि कह रहा है कि मैं हंट्समैन भी था, हर्ड्समैन भी था। द काल्व्स, गाय के जो बछड़े थे, काफ का बहुवचन होता है काल्व्स। सैंग टू माय हॉर्न, वो मेरे लिए हॉर्न बजाते थे। देखो बालपन की कल्पनाएं कविता में बताई गई है।
बालपन की कल्पनाएं, जैसे यहाँ पे कहा है the calves sang to my horn, बछड़े मेरे लिए हॉर्न बजाते थे। जैसे ही मैं वहाँ आता था तो ऐसा लगता था जैसे राजा महाराजाओं के पहुँचने पर दरबारी हॉर्न बजाते थे कि महाराज पधार रहे हैं। ठीक उसी तरह से कवि कह रहा है कि जब मैं आता था तो गायों के जो बछड़े थे और लोमड़ियाँ जो वहाँ पे पहाड़ी पे थी वो भी चिल्लाती थी, क्लियर एंड कॉल्ड, बहुत स्पष्ट और ज़ोरदार तरीके से जब मैं वहाँ पहुँचता था तो लोमड़ियाँ हॉर्न बजाती थी, बार्क भौंकती थी, clear and called. And the Sabbath rang slowly in the pebbles of holy stream. देखो कवि ने क्या कल्पना की है। And the Sabbath rang slowly, सब्बत का चलते रहते थे। गुरुद्वारे में जैसे प्रवचन चलते हैं उनको सब्बत बोलते हैं, धार्मिक कीर्तन चलते रहते थे। कौन करता था धार्मिक कीर्तन? इन द पेबल्स, गोल चिकने पत्थर, ऑफ द होली स्ट्रीम्स, उन पवित्र जलधाराओं के, पवित्र जलधाराओं के गोल चिकने पत्थरों की जो गड़गड़ाहट की आवाज़ थी उसको कवि ने क्या कहा है? ऐसा लगता था जैसे कि शब्बत चल रहे हो, जैसे गुरुद्वारे में कीर्तन चल रहे हो। All the sun long it was running. Sun long, यहाँ पे देखो कवि ने एक नया वर्ड दिया है, सन लॉन्ग, जब तक सूर्य रहता था, अर्थात पूरे दिन। इट वाज रनिंग, ये चलता रहता था। All the sun long it was running, पूरे दिन ऐसा चलता था ये प्रोग्राम। इट वाज लवली, बहुत खूबसूरत था। The hay field high as the house. अब देखो कवि ने क्या तस्वीर हमारे सामने प्रस्तुत की है। द है, है का मतलब होता है घास, फील्ड्स उसकी फसल को हटा लिया जाता है तो धान का जो कचरा रहता है जिसको पुआली बोलते हैं, उसके बड़े-बड़े ढेर लग जाते हैं और वो ऐसे लगते हैं जैसे कि घर हो। यहाँ पे कवि हमें उस पुआली के बारे में ही बता रहा है। क्या कर रहा है? द हे फील्ड्स, घास के मैदान, घास के खेत, हाई ऐसे ऊंचे थे, एज द हाउस जैसे कि घर हो। The tunes from the chimneys, और चिमनीज में से ट्यून आती रहती थी। पड़ोस में जो चिमनियाँ थी फैक्ट्रियों की उनमें से ट्यून्स आती रहती थी। It was air and playing lovely and watery and fire green as grass.
इट वाज एयर, बहुत ही अच्छा वातावरण था, एंड प्लेइंग, खेलने का मन करता था, लवली, खूबसूरत था, एंड वाटरी, और पानी युक्त। कवि हमें प्रकृति का वर्णन करता है, खेलने के लिए बहुत खूबसूरत समय था। And fire green as grass, देखो यहाँ कवि ने फिर से फायर, फायर आग, ग्रीन एज ग्रास, वो भी इतनी अच्छी जैसे कि ग्रास। यहाँ आग से क्या मतलब है? आग से मतलब है धूप। जब ज़्यादा धूप पड़ती है तो हम बाहर नहीं खेल सकते, लेकिन यहाँ कहा है फायर ग्रीन, वो जो धूप थी वो भी इतनी अच्छी थी, एज ग्रास, जैसे घास कोमल थी, जैसे घास सुहावनी थी, ऐसे ही धूप भी बड़ी सुहावनी थी। खुली हवा में खेलना, it was air and playing, खुली हवा और खेलना कितना अच्छा था। दिन के बाद फिर अंडर द सिंपल स्टार्स, और फिर वही सिंपल स्टार्स, तारे चमकते थे। As I rode to sleep the owls were bearing the farm away. कवि ने देखो यहाँ कितनी सुंदर कल्पना की है। एज आई रोड, कवि दिन भर तो खेतों में खेलता ही रहता था, भटकता रहता था। एज आई रोड, जैसे ही मैं सवारी करता, राइड की सेकंड फॉर्म होती है रोड, जैसे ही मैं सवारी करता घर जाने के लिए, to sleep, the owls were bearing the farm away, ऐसा लगता कि मेरे जाने के बाद उल्लू खेत को उठा के ले गए। वोल्स उल्लू वर बियरिंग धारण करके ले गए, द फार्म खेत को अवे उठा करके। जैसे ही मैं घर सोने के लिए जाता तो ऐसा लगता कि जो खेत है उसको तो उठा करके उल्लू ले गए। All the moon long I heard, क्योंकि उल्लुओं की आवाज़ को मैं पूरी रात सुनता था। ऑल द मून लॉन्ग, हमने पहले सन लॉन्ग पढ़ा, सन लॉन्ग मतलब जब तक सूर्य रहता है, अर्थात पूरे दिन। अब यहाँ पे पढ़ रहे हैं ऑल द मून लॉन्ग, पूरी रात। I heard में सुनता था, पूरी रात में उल्लुओं की आवाज़ सुनता था और कल्पना करता था कि जो खेत है उसको उठा करके उल्लू ले गए, जैसे वो कोई जाल हो। ब्लेस अमंग द स्टेबल्स, और जो स्टेबल्स थे, जो घोड़ों के अस्तबल थे, वहाँ से मैं उनको आशीर्वाद देता रहता था। ब्लेस अमंग स्टेबल्स, स्टेबल्स से मैं उनको आशीर्वाद देता रहता था। ब्लेस अमंग स्टेबल्स, स्टेबल में घोड़े जो थे उनको आशीर्वाद देता रहता था। द नाइट जार्स, रात्रि के जो पक्षी है, नाइट जार्स रात्रिकालीन पक्षी। फ्लाइंग विद द रिस्क, वे उड़ते रहते थे।
Flying with the risk, flying with the risk, risk का मतलब होता है घास। रात्रि के जो पक्षी थे वो घास को मुंह में लेकर के उड़ते रहते थे। एंड द हॉर्सेज, और जो घोड़े थे फ्लेशिंग चमकते रहते थे इनटू द डार्क, रात्रि की रोशनी में। रात्रि की रोशनी में घोड़े जो है चमकते रहते थे। हमने देखा है कि पशु जब रात्रि में दिखते हैं तो उनकी आंखें, उनका रंग जो है फ्लैश करता है, चमकता रहता है। तो रात्रि में इस तरह की क्रियाएं होती थी। एंड देन टू अवेक, फिर जब मैं उठ करके जाता सुबह, एंड देन टू वेक, फिर सुबह उठ करके जाता, and the farm like a wanderer white with a dew come back the cock on his shoulder. जब मैं सुबह उठ करके जाता, एंड द फार्म खेत पर, like a wanderer white with the dew, तो खेत कैसा लगता, लाइक ए वॉन्डरर जैसे कोई भटकने वाला राहगीर, वाइट विद ड्यू ओस से सफ़ेद हो गया हो, जैसे कोई राहगीर पूरी रात भटका हो और वो ओस से ढक गया हो, क्योंकि ओस गिरती खेत बिल्कुल सफ़ेद हो जाता। कम बैक है नजर आता, मुर्गा सफ़ेद होता है। और यहाँ पे कवि हमें बता रहा है कि जब मैं सुबह खेत पे जाता तो ऐसा लगता जैसे कोई राहगीर जो मुर्गा खरीद कर लाया है और जिस पर ओस की सफ़ेदी छाई हुई है। खेत का अनुपम सौंदर्य कवि यहाँ पे हमें बताता है। इट वॉज ऑल शाइनिंग, और ये जो है चमकता रहता। It was Adam and maiden, ऐसा लगता वो जो खेत है जो बिल्कुल सफ़ेद हो रहा है, ऐसा लगता कि ये वही ईडन गार्डन है जहाँ पे एडम और मेडन रहती थी। एडम आदि पुरुष जिसको सबसे पहले गॉड ने बनाया था, वो आदि मानव एडम है। एंड मेडन और उसकी पत्नी जो ईव है वो मेडन है। तो जब भगवान ने एडम और ईव को बनाया तो उनको इसी तरह के सुंदर बगीचे में रखा था जैसा कि ये खेत लग रहा है। उस खेत की तुलना जो है कवि ने ईडन गार्डन से की है। द स्काई गैदर्ड अगेन, फिर आसमान फिर से इकट्ठा हो जाता। फिर यहाँ पे देखिए transferred epithet, sky gathered again, sky आसमान गैदर्ड इकट्ठा हो जाता। यहाँ आसमान इकट्ठा नहीं हो रहा है, आसमान में उड़ने वाले जो पक्षी है वो इकट्ठे हो रहे हैं। And the sun grew round that very day, और सूर्य जो है बिल्कुल गोल दिखाई देता था। And the sun grew round, सूर्य जो है बिल्कुल गोल दिखाई देता।
So it must have होगा after the birth of simple light, जब भगवान ने सबसे पहले ईडन गार्डन को बनाया होगा। Birth of the simple light, जब सिंपल लाइट भगवान ने क्रिएट की होगी तब भी ऐसा ही रहा होगा। कवि क्या कर रहा है? So it must have been, ऐसा ही रहा होगा आफ्टर द बर्थ, जब बर्थ हुई होगी ऑफ द सिंपल लाइट, रोशनी की, जब भगवान ने सबसे पहली बार रोशनी बनाई होगी तो उसका दृश्य भी ऐसा ही रहा होगा जैसा कि ये खेत है। In the first spinning place the spell bound horses walking warm out of the winning green stables on the field of praise. In the first पहली बार स्पिनिंग प्लेस, जब इस स्थान को बनाया होगा, स्पिन का मतलब होता है काटना, यहाँ काटने से मतलब है क्रिएट। जब भगवान ने पहली बार ईडन गार्डन को बनाया होगा तो वो भी ऐसा ही रहा होगा। द स्पेल बाउंड हॉर्सेज, मंत्र मुग्ध घोड़े, स्पेल बाउंड मतलब स्पेल से बंधे हुए, मंत्र मुग्ध हॉर्सेज घोड़े, walking warm out of the winning green stables, winning मतलब ही नहीं आते हुए ग्रीन स्टेबल से बाहर निकल रहे हैं। On the field of race, और उस ईडन गार्डन के जैसे लग रहे हैं, वहां पर चरने के लिए घोड़े जो है हिन हिनाते हुए और मंत्र मुग्ध से मानो बाहर निकल रहे हैं। स्पेल बाउंड का मतलब होता है मंत्रमुग्ध। हॉर्सेस घोड़े वॉकिंग चल रहे हैं, वार्म आउट ऑफ, वार्म का मतलब गर्म जोशी के साथ, out of the winning green stable, उस ग्रीन स्टेबल से। देखो यहाँ स्टेबल के लिए भी कवि ने ग्रीन शब्द काम में लिया है। ऐसा लगता है जैसे कवि जो है हर चीज़ को ग्रीन करना चाहता है, क्योंकि ये ग्रीनरी का वर्णन कर रहा है। उसने खुद के लिए, घास के लिए, खुद की खुशी के लिए, सबके लिए ग्रीन वर्ड काम में लिया है और ग्रीन का मतलब है खुशी, हरियाली। On the fields of race, उस खेतों की ओर, खेतों की ओर बढ़ रहे हैं। And honoured among foxes and peasants by the gay house under the new made clouds and happy as the heart was long. And honoured among foxes, देखिए कवि पहले उसने बताया कि मैं लोरी में बैठ के जाता था, तो प्रिंस के जैसे लगता था। Honoured among foxes and pheasant, pheasant का मतलब होता है तीतर, तीतर प्रजाति के जो पक्षी होते हैं उनको पिजेंट बोलते हैं। लोमड़ियाँ और तीतर मेरा स्वागत करती थी। ऑनर्ड उनमें सम्मान मिलता था। बाय द गे हाउस, उन खुश घरों के बीच में। हाउस को यहाँ पे गे कर, यहाँ घर खुश नहीं है, घर में रहने वाले लोग खुश हैं। एंड ऑनर्ड अमंग फॉक्सेस, लोमड़ियों के बीच में, पिजेंट्स के बीच में मैं खुश रहा करता था और घर भी बड़ा खुश था। Under the new made clouds, और जो बादल ईश्वर के द्वारा बनाए गए थे। Happy as the heart was long, वो भी वैसे ही खुश थे जैसे मेरा हृदय बड़ा था। As the heart was long, जैसे कि बड़े हृदय वाला, उदार दिल वाला व्यक्ति खुश होता है। In the sun born over and over I ran my heedless ways. In the sun, दिन भर, इन द सन बॉर्न से मतलब है दिन भर, ओवर एंड ओवर, बार बार, आई रेन मैं दौड़ा करता था, हीडलेस बिना ध्यान दिए, वेज रास्तों पे, पता नहीं रहता था कि कौन से रास्ते पे निकल गया, कहाँ चला गया। पूरे दिन मेरा यही काम था, मैं इधर उधर दौड़ा करता था। हीडलेस मतलब बिना ध्यान दिए। My wishes rest through the house high है। देखो कवि ने उसकी विशेष की तुलना किससे की है? उस घास के ढेर से जो बहुत ऊंचा था। माय विशेष मेरी इच्छाएं, रेस वो भी रेस लगाती थी। दो थ्रू द हाउस उस घर से, हाई है जो ऊंचा घास का ढेर था, जैसे घास का ऊंचा ढेर था ऐसे ही मेरी इच्छाएं भी बहुत ऊंची थी। एंड नथिंग आई केयर, मुझे किसी चीज़ की चिंता नहीं थी। नथिंग आई केयर, मुझे कोई परवाह नहीं थी। At my sky blue treads, ये मेरा जो स्काई ब्लू ट्रेड्स था, ट्रेड का मतलब the time allows in all his tuneful turning so few and such morning songs. मुझे कोई परवाह नहीं थी। दैट की टाइम अलाउज, समय हमें अनुमति देता है, in all it tuneful turning, जब तक वो हमारे साथ ट्यूनफुल रहता है। So few and such morning songs, इस तरह के मॉर्निंग सॉन्ग्स हमें सुनने को मिलते हैं, खुशी से भरे हुए गीत हमें सुनने को मिलते हैं। कब तक मिलते हैं लेकिन Before the children green and golden, जब तक हम बचपन में रहते हैं। बिफोर द चिल्ड्रन, बचपन से पहले, ग्रीन एंड गोल्डन, जब तक हम ग्रीन रहते हैं, खुश रहते हैं, गोल्डन सुनहरे रहते हैं। Follow him out of grace, इसलिए कवि कह रहा है हिम मतलब उसका, समय का, फॉलो सदुपयोग करो, उपयोग करो, उसको फॉलो करो, आउट ऑफ ग्रेस बिना किसी की परवाह के, आउट ऑफ ग्रेस पूरी तरह से ग्रेस के साथ उसका फॉलो करो। उस समय तक मुझे ये पता नहीं था कि समय जो है परिवर्तनशील है। मुझे ये पता नहीं था कि वे प्रातःकाल के जो आनंद हैं वो एक दिन ख़त्म हो जाएंगे। समय इतना कृपालु सभी के साथ नहीं रहता। सिर्फ लेम का मतलब होता है मेमना और वाइट मतलब सफ़ेद दिन। लेमने के, मेमने के जैसे सफ़ेद दिन। यहाँ मेमना जो है शांति का प्रतीक होता है, इसीलिए कहा है नथिंग आई केयर, मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं थी। In the lame white days, उन लेम वाइट डेज में, उन शांति के दिनों में, that time would take me, कि समय मेरे से छीन लेगा। Up to the shallow thronged loft, shallow thronged, thronged का मतलब भरी हुई, लॉफ्ट मतलब ऊपरी, थ्रोंग्ड मतलब भरी हुई। मुझे ये पता नहीं था कि समय मेरे से छीन लेगा। By the shade of my hand, मेरे हाथ की परछाई से। क्या उन खुशियों को, मुझे ये पता नहीं था समय मेरे से उन खुशियों को इतनी जल्दी छीन लेगा। Nothing I care, nothing I care, मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं थी। In the lame white days, उन बचपन के दिनों में, लेम वाइट डेज से मतलब है बचपन के दिन। That time would take me, कि समय मेरे से छीन लेगा। Up to the shallow thronged, shallow से भरी हुई, लॉफ्ट मतलब ऊपर, बाय द शेडो उस परछाई को, ऑफ my hand मेरे हाथ से। सेलोज जो करता था, मुझे पता नहीं था कि ये दिन जो है वापस नहीं आएंगे। In the moon that is always rising, in the moon उस चंद्रमा की रोशनी में जो हमेशा राइजिंग बढ़ता रहता है।
Nor that riding to sleep, nor that riding to sleep, नहीं मुझे ये पता था कि ये मेरी जो राइडिंग है स्लीप से पहले कि ये ख़त्म हो जाएगी। I should hear him fly with the high fields, और मैं उनको ऊंची उड़ते हुए देख पाऊंगा, मैं उन सेलोज को ऊंची उड़ते हुए देख पाऊंगा। खेल जो है वो मेरे समाप्त हो जाएंगे, ये मुझे पता नहीं था। And wake to the farm for ever fled from the childless land. And wake, जब मैं जागूंगा, जागने से मतलब है यहाँ कॉन्शियस, जब मैं सजग होऊंगा, टू द फार्म, उस खेत के प्रति, फॉर एवर फ्लेड, वो हमेशा के लिए दूर चला जाएगा, फ्रॉम द चाइल्डलेस लैंड, और चाइल्डलेस लैंड हो जाएगी, बचपन के जो आनंद है वो ख़त्म हो जाएंगे, ऐसा मुझे पता नहीं था। ओह, as I was young and easy in the mercy of means, कोई बात नहीं, बचपन में तो कम से कम समय मेरे प्रति दयालु रहा। ओ अरे, एज I was young, जब मैं यंग था, एंड इजी, चिंता मुक्त था, in the mercy of his means, उसके साधनों की कृपा से, हिज मतलब समय के, समय के साधनों की मेरे ऊपर खूब कृपा थी। Time held me green and dying, time held me green, समय ने मेरे को ग्रीन रखा, एंड डाइंग, और मरते दम तक रखेगा। समय मेरे को ऊर्जावान बनाए रखेगा, खुश रखेगा। दो यद्यपि I sing in my chains में, चेन्स में बंधा होने के बाद भी गाता हूँ, लाइक द सी, जैसे कि ये सागर, मुझे परवाह नहीं है उन चेन्स की, उन प्रॉब्लम्स की, इसीलिए मैं गाता रहूँगा। मैं बंधनों में, चेन से मतलब है बंधन, बंधनों का एहसास नहीं था मुझे पहले। दो आई सिंग, फिर भी मैं गाता हूँ, in my chains like the sea, इस समुद्र की तरह, जैसे समुद्र गाता रहता है अपने लहरों के माध्यम से, ऐसे ही मैं भी गाता रहूँगा। कवि ने यहाँ पे बचपन को और युवा अवस्था की जो प्रॉब्लम्स हैं उनमें कंट्रास्ट बताया है। युवा व्यक्ति बंधनों में बंधा रहता है, बचपन में बच्चे फ्री रहते हैं। तो स्टूडेंट्स, इस तरह से आप इस कविता को पूरी पढ़िए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए नए वीडियोस तैयार कर सकूं।